Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see hooks rule in our React application. जी हाँ गाइस, तो React में ये जितने भी hooks हम जब भी यूज़ करते हैं तो उनके कुछ रूल्स है जिसको आपको फॉलो करना जरूरी है, जिसको आपको समझना जरूरी है to master your React concept. ठीक है, तो आप डायरेक्टली गाइस हमारे एनिमेशन पे आइए, पीपीटी में वन बाय वन मैं आपको बताऊंगा एंड एट द एंड में मैं आपको प्रैक्टिकल भी दिखाऊंगा कि क्या है उसका एक्चुअल मतलब। एंड बिलीव मी, इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिए, क्योंकि ये वंस आप समझ जाते हो कि hooks के क्या रूल्स है, देन आपकी लाइफ बहुत ईजी होने वाली है। सबसे पहले hooks जो है let you use different React features from your component. Obviously guys, पहले हमें गाइस क्लास component use करते थे, you know, but जब से hooks आए तब से अब हमें क्लास component की नीड ही नहीं है। हम डायरेक्टली स्टेट मैनेजमेंट को बहुत ईजिली hooks की मदद से टैकल कर सकते हैं। तो आ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, it starts with use prefix. तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये कि जितने भी आपके hooks है इन योर React application, वो कैसे पता चलेगा कि वो hooks है? तो एक सिंपल कन्वेंशन ये है कि ऑलवेज hooks का जो भी नाम है ना वो यूज से स्टार्ट होता है। यूज प्रीफिक्स की तरह यूज किया जाता है, जैसे use state, use effect, use reducer. If you remember, ये हमारा एप्लीकेशन है, नॉट here this one, ये अपना एप्लीकेशन है, ठीक है। एंड यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये क्या है, यूज स्टेट है ना, ये यहाँ पे मैं क्या यूज़ कर रहा हूँ, मेरा हुक यूज़ कर रहा हूँ, तो ये आपका यूज़ कीवर्ड रहता ही रहता है, ठीक है। तो ये उसका मतलब होता है। Then hooks can only be used at the top level, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, at the top level of your component, no matter what, always top level में यूज़ करना है। आप थोड़े से कंफ्यूज हो सकते हो कि टॉप लेवल का क्या मतलब है। इसका मतलब ये है कि do not call hooks inside loops, conditions और nested function, this is it. इसको छोड़ के कहीं पे भी आप डिफाइन कर दो, वो बाय डिफॉल्ट आपका टॉप लेवल कहलाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन आप लूप्स के अंदर या कंडीशंस के अंदर या नेस्टेड फंक्शंस के अंदर hooks को डिफाइन करते हो तब वो आपका टॉप लेवल नहीं कहलाएगा एंड तब वहाँ पे आपको एरर मिलने वाला है। बताता हूँ क्या इसका मतलब। इसका मतलब ये है कि suppose this is our previous video, you know, short circuit evaluation. Let's say if not is <laughs> if है ना, हमारा ये जो यूज़र अगर ट्रू है तो मैं एक न्यू hooks क्रिएट करना चाहूँगा एंड दैट इज़ टेक्स्ट करके, है ना, सॉरी काउंट की कितने यूज़र्स है, एंड यहाँ पे set count equal to use state, ठीक है, एंड फिलहाल जीरो दे रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऑलरेडी मुझे इवन यहाँ पे भी एरर आ रहा है, जबकि मैं ऑलरेडी यूज स्टेट को डिफाइन कर चुका था। क्या एरर आ रहा है देख लेते, देखो React hook use state is called conditionally, बात ही खत्म है। देखो ये जो यूज स्टेट हुक है ये कॉल्ड हो रहा है कैसे, conditionally, and React hooks must be called in the exact same order in every component. तो आप समझ रहे हो, कभी भी आप इस तरीके से कंडीशन के अंदर hooks को डिफाइंड नहीं कर सकते। हाँ, आप में से बहुत तो कोई कंफ्यूजन हो सकता है एंड दैट इज कि क्या मैं इस तरीके से बिल्कुल hooks के साथ नहीं खेल सकता कि अगर यूज़र की वैल्यू सही है तो मैं काउंट प्लस वन कर दूंगा। तो गाइस ये जो पर्टिकुलर code है ये आप कर सकते हो, बट हमारे केस में ऐसा तो कुछ था नहीं। तो आ, आप समझ जाओ, मतलब अगर थोड़ी देर पहले जो code मैंने आपको बताया इस कोड को अगर आप ऊपर कर देते एंड अगर यूज़र प्रेजेंट होता है तब आप सेट काउंट में जो काउंट की वैल्यू है प्लस वन कर सकते थे। तो अगर आप ये करते हो तो गाइस आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस कंडीशन के अंदर आप hooks को, ये जो पर्टिकुलर hooks है जो हम डिफाइन कर रहे हैं, हम जो hooks क्रिएट कर रहे हैं, आप ये पार्ट नहीं कर सकते। आप ये जो अपडेटेड फंक्शन है उनको ऑब्वियसली आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। बहुतों को क्या लगता है शायद कंडीशन के अंदर मैं इसको अभी यूज़ ना कर सकूँ, ऐसा कुछ नहीं है। अपडेटेड फंक्शन तो आप ऑब्वियसली करो ना, कितनी बार हमने खुद किया है ये, याद है इंक्रीमेंट के अंदर डिक्रीमेंट ऑपरेटर, तो मैं आपको बताऊंगा कल की वीडियो में जब हम यूज स्टेट देखेंगे। बट ये पर्टिकुलर पीस ऑफ code को आप कभी भी कंडीशन के अंदर नहीं क्रिएट कर सकते, ये है इसका मतलब। Then ये जो hooks है ये खाली React फंक्शन component या कस्टम हुक में ही आप क्रिएट कर सकते हो। आप इसको रेगुलर जावास्क्रिप्ट फंक्शन के अंदर भी कॉल नहीं कर सकते, है ना, ना ही क्लास component के अंदर आप इसको यूज़ कर सकते हो। क्या होता है इसका मतलब देख लीजिए, इसको मैंने यहाँ पे बहुत अच्छे से रखा हुआ है आप लोगों के लिए, एंड that is source वाले पार्ट पे। देखो ये थोड़ी देर पहले मैंने बताया कंडीशन के अंदर यूज़ नहीं करना, आप डायरेक्टली बाहर यूज़ कर सकते हो। एंड सेकंड थिंग ये कि यहाँ पे देखो ये एक कोड है, ये जहाँ पे एक फंक्शन है जिसमें आपने, चलो मैं लाइव ही करके दिखा देता हूँ। लेट्स से here मैं यहाँ पे एक फंक्शन कॉल कर रहा हूँ, गेट गेट डेटा करके मैंने एक फंक्शन कॉल की, ठीक है। इस फंक्शन को मैं यहाँ पे अब डिफाइन कर रहा हूँ कॉन्स्ट गेट डेटा एंड इस तरीके से। अब सपोज इसको वापस मैं कॉपी कर रहा हूँ, यहाँ पे पेस्ट एंड काउंट के बदले गेट डेटा कर देता हूँ मैं, ठीक है, एंड यहाँ पे इस तरीके से। तो अब ये जो पर्टिकुलर code है ये भी आप नहीं कर सकते कि अगर आप कोई नॉ-, देखो एक चीज़ ध्यान में रखना, ये जो पार्ट है ये आपको एक component लग रहा होगा, बट ये component नहीं, ये आपका एक नॉर्मल जावास्क्रिप्ट फंक्शन है। component का जो फर्स्ट लेटर होता है ये ऑलवेज आपका कैपिटल होता है, आई मीन यह कैपिटल ही होता है। The moment मैंने छोटा कर दिया, ये देखो मुझे एरर आ रहा है, बता रहा है short circuit is declared but its values never use. Directly बता रहा है ये क्या चीज़ है, डिक्लेयर बट यूज नहीं हो रहा है, बट ये आपका शॉर्ट सर्किट कुछ इस तरीके से है, ठीक है। तो ये एक नॉर्मल जावास्क्रिप्ट के फंक्शन में भी आप अपना जो यूज स्टेट है, खाली यूज स्टेट नहीं, चाहे आपका वो यूज रिड्यूसर हुक हो, ठीक है, हालांकि उसका थोड़ा सा अलग है सिंटेक्स, आपका डिस्पैच स्टेट कुछ ऐसा रहता है, बट वो भी कुछ भी आप नहीं कर सकते, ना ही रेगुलर फंक्शन के अंदर ना ही कंडीशन के अंदर। तो ये आपको मेक श्योर करना है कि ये सारी चीज़ें बिल्कुल गलत है, ये आप नहीं कर सकते। Then you can also create your own custom hooks by creating functions starting with use. This ensures that React can identify it as hooks. मैंने बताया ना, the moment आप use keyword as a prefix use करते हो तो वो आपका एक hooks कहलाता है, एंड ये ऑलरेडी रूल डिफाइंड है आपके React के अंदर। तो आप अपना खुद का कस्टम hooks क्रिएट कर सकते हो, हम आगे करेंगे, don't worry, but आप यहाँ पे बहुत क्लियरली देख सकते हो। For example we have this use fetch, use form, समझ रहे हो, and then ensure hooks are called in the same order. If you remember, थोड़ी देर पहले मैंने यहाँ पे जब कुछ तो भी एक हुक क्रिएट किया था, ठीक है, तो आई होप आपको पता चल गया था जहाँ पे फिलहाल इस पर तो नहीं आ रहा है, आई गेस इसको मैं वापस कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट इसको हटाता हूँ एंड यहाँ पे हटाता हूँ। तो यहाँ पे एक एरर आपको दिखाएगा, ये देखो, आ, देखो React hooks must be called exact same order in every component. मतलब hooks का भी अपना एक कंपो आई मीन ऑर्डर होता है, समझ रहे हो। ये I don't know आप में से कितनों ने कभी इस पर ध्यान दिया या नहीं दिया होगा, बट गाइस ये रियलिटी है कि hooks के भी अपने कुछ ऑर्डर होते हैं जिसको उनको फॉलो करना होता है, ठीक है। जैसे component मैं अगर यहाँ चलता हूँ, शॉर्ट सर्किट ये है ना आपका, and here we have a hooks and या फिलहाल देखो ना यहाँ पे hooks हमारे दो, जिसमें से एक देखो ना नंबर दिया वन, दूसरा नंबर टू, तो नंबर दिया जाता है उनको, hook number one, hook number two, hook number three. तो वो जो ऑर्डर है ना कभी हम उसको तोड़ नहीं सकते, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हुक का भी अपना जैसे कीज है वैसे ही हुक में भी ये ऑर्डर होता है जिसको हमें फॉलो करना होता है। सो या आई थिंक इतना ही है या गाइस। सो आज इस वीडियो के लिए इतना ही एंड आई होप ये आपको पता चल गया होगा। एंड मेक श्योर करना इस रूल्स को आप एकदम अच्छे से फॉलो कीजिए, अच्छे से समझिए एंड आपकी लाइफ बहुत सेट हो जाएगी। सो गाइस अब फाइनली कल से हम हमारा जो React hooks है उसको स्टार्ट करने जा रहे हैं। So guys are you excited? Because I am super excited, ठीक है। सो गाइस बताना चाहूँगा अगर आपको वीडियो पसंद आया या अगर आपके पास कोई और ऐसा रूल्स है जो शायद मैंने बताना भूल गया हो तो let me know in the comment section. Playlist को जरूर चेकआउट कीजिएगा एंड वीडियो पसंद आए तो लाइक, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर एंड अभी तक मेरे ऑसम चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं अब आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys thank you so much, take care.